हलो गाइस वेलकम टो चैनल इंटेट मेनिया मैं गुलसुन चहान आपको लेकर आ रहा हूं कोलकाता में बहुत यदा फेमस शॉप है तो यहां पर लगए कोलकाता की फेमस देखो चाट लगए यहां पर तो यह शॉप नाम कि है मातरा चाट संटर चीक है तो मैंने सुना यहा हालो टाल दी समय हां यह लिए हरी मेश यह हरी पता आगया यहां पर तो बहुत काला नमक चाट बनाते हैं हां तो तो आप दिखना नहां का टमाटर करने का श्टाइल तो एक दों बड़िया तरीक हैं सारी चीज़े करते हैं बहुत ही बड़ी लगा तो यह तो इसलिए खाने आते हैं तो पुरा स्वाध्या से मेंटेन रखते हैं पुरा कौन सी चट्नी है यह मीठी चट्नी है यह सोट की ठीक है और यह किछी से बनाता है इंपली का ठीक है तो यह थेखो भरके बना रहे है चाट एक तो यही खास बात है प्राइस के रहता है एक प्लेट का 40 का पतास का साथ का है चोटा प्लेट मिनीमम थीस लुगागा है तो एक प्लेट में कंदी प्लेट डालते हो ठीक है और यह सोंट में डाल दी भीए ने यह देखिए लगाने का स्टाइल देखिए भीएगा अरे वाँ तो यह आपको सिर्फ कॉलकाता में देखने को मिलेगा और लोकेशन क्या ही है अच्छा तो आप यहां पर आके भीए से चार्ट टेस्स कर सकते हो तो यह हमारी लगए पापड़ी चार्ट दो प्लेट लगए यहां पर तो भीए एक तम जादा से जादा कॉंटिन बनाते हैं जितना जादा कस्टमर आता है उससे सबसे बनाते हैं तो एक साथ 20 प्लेट भी लगा देते हैं आप 20 प्लेट भी लग जाता है यहां पर ठीक है तो देखतो यह चटनी लग चुके थीम प्लेट में तो भी इसके लाब और क्याकर लगाते हो पापड़ी चार्ट है भूमनी अब यह मशरा डाल रहे चाहिक है आप तो इदम फटाफट काम चल भाए तो ओण स्टॉप काम चलता है वहाँ अपनाते सारा आप जगिए देखें डाल ने एक स्टाइल तो यह सेव ड़ रही है अब ये डालेंगे भाई ये बढ़िया तरीके से डाल रेस में तो ये है फेमस कॉलकता की पापड़ी चाट और इसके एक प्रेट का प्राइस है 40 रुपीज तो ये डाल दी भाई ने हरा धनिया ठीक है ये ठीक है ये ठीक है दुगान की टाइमिंग बता दीजी इवर क्या रहते हैं टाइमिंग के आठ बज़े से नो बज़े तक और हफते में किने दिन खुली रहती है ये तिन सो पंसोटे दिन खुला रहते है तो भी आप दही वाले गुलफ पर लगाने जाए हमाने लिए ये दही पुछका लग रहा है यहां का आजी तो ये डाल दी भीयाने स इस बता दीजी प्रोपर एकट साम बजा ट्रामडबू मातारा चाट सेंटर तो यहां प्राकर इनके दही पुछके खाते है और इनकी पावडी चाट खाते है जी अधिये इसमें मसाला डाल दीए हूं ठीक है जूडी बजा डाल आओ ठीक है सेव आगी ये पोगया अगया इसमें इनकी पाप्री तो इसमें इन्होंने आट पीस जाले हूं और उपर से इन्होंने कापी सारे मसाले डाले हैं और आलू डाला है आलू के साथ तो इसको मैं टेस्ट कर लेता हूं तो पाप्री इनकी काफी जादा लाइट है और उपर से अन्होंने आलू डाला है मसाले डाले हैं और चटनी डाली है काफी चटेस्ट दा रहा है दहीं का काफी फ्रेश है तो अगर आप कॉलकता विजिट कर रहे हैं तो मैं आपको रिक हैं तो अब इसको टेस्ट कर रहे हैं तो काफी जादा टेस्टी हो रहा है इन्होंने जो आलू डाले हैं मस्ताले डाले हैं बहुत अच्छे हैं तो इनका कॉंबिनेशन काफी अच्छा लग रहा है दही के साथ तो अबरॉल मुझे इनके दही की काफी अच्छा लगे और इसका प्राइस में आपको तो इसका प्राइस है 40 तो अगर आप भी यह ट्राइक करने जाते हैं तो कॉलकात आगे इसको ट्राइक कर सकते हैं तो मैं तो जल्दी से फिनिश करता हूँ मैं सबसे नेक्स वीडियो होगा